Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing good. तो बच्चे इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Session 2022-23 के economics का सिलेबस। देखो हमारे सिलेबस के अंदर सीबीएसई ने दो मेजर चेंजेस करे हैं। फर्स्ट is, जैसा कि आप लोगों को पता है पिछले दो तीन साल कोविड वाली सिचुएशन थी, तो हमारे सिलेबस से काफी कुछ चीजें डिलीट थी। सीबीएसई ने चैप्टर्स के बीच से काफी सारे टॉपिक्स डिलीट कर दिए थे, बट अब सीबीएसई ने बोला कि भाई कोविड जैसी कोई सिचुएशन नहीं है, आपको अगेन चैप्टर्स पूरे के पूरे ही पढ़ने हैं, चैप्टर्स के अंदर से कुछ भी डिलीट नहीं है। जैसे दो तीन साल पहले पूरा पूरा चैप्टर पढ़ते थे, अगेन वैसे पूरे पूरे चैप्टर्स आप लोगों को पढ़ने हैं, चैप्टर्स के अंदर से कुछ भी डिलीट नहीं है। बट यहां पर सीबीएसई ने हम लोगों को राहत भी दी। सीबीएसई ने बोला कि भाई हम छोटे छोटे से टॉपिक्स डिलीट नहीं कर रहे चैप्टर्स के बीच में, हम लोग पूरे के पूरे चैप्टर्स उड़ा रहे हैं, हम पूरे के पूरे चैप्टर्स डिलीट कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है कि भाई चलो ठीक है टॉपिक्स डिलीट नहीं है, बट हमारे पूरे पूरे चैप्टर्स ही डिलीटेड हैं। जो सेकंड चेंज है वो बच्चे ये है कि जैसे अभी last year term one term two वाला सिस्टम हुआ था कि पहले टर्म वन हुए थे फोर्टी मार्क्स के ऑब्जेक्टिव, then अभी टर्म टू हुए फोर्टी मार्क्स के सब्जेक्टिव। सीबीएसई ने बोला कि भाई अब टर्म वन टर्म टू वाला कोई सिस्टम नहीं है, जैसे पहले एनुअल एग्जाम देते थे मार्च के अंदर अस्सी मार्क्स का, सेम वैसे ही एनुअल एग्जाम आप लोगों को देना है। कोई दो एग्जाम्स नहीं होंगे, टर्म वन टर्म टू एक ही एग्जाम होगा मार्च के अंदर आपका एनुअल एग्जाम, जिसमें अस्सी मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, बीस मार्क्स की आपका प्रोजेक्ट वर्क होगा। तो ये दो चेंजेस सीबीएसई ने हमारे सिलेबस के अंदर बड़े चेंजेस करे हैं। अब इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम लोग हमारा सिलेबस डिस्कस करेंगे कि पर्टिकुलर यूनिट कितने मार्क्स की है, हर यूनिट का कितना वेटेज है और उस यूनिट के अंदर हमें कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। सेकंड हम लोग देखेंगे कि हमारे सिलेबस के अंदर क्या क्या डिलीट करा है सीबीएसई ने। एंड थर्ड हम लोग देखेंगे कि हम लोगों की क्या स्ट्रेटेजी रहने वाली है, हम लोग हमारे कोर्स को किस तरह से कंप्लीट करेंगे, हम लोग किस तरह से पढ़ने वाले हैं। So without wasting any time let's start. तो बच्चा हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Economics Class 12 के Session 2022-23 का सिलेबस। तो देखो सबसे पहली बात आप लोगों को मैंने बताई दी कि अब टर्म वन टर्म टू वाला कोई सिस्टम नहीं है, जैसे पहले एनुअल एग्जाम देते थे वही पैटर्न चलेगा। अस्सी मार्क्स का आपका एग्जाम होगा मार्च के अंदर और बीस मार्क्स होते हैं हमारे प्रोजेक्ट वर्क के। तो बच्चे economics के अंदर हमारे पास में दो बुक्स हैं। फर्स्ट बुक का नाम है Macroeconomics and second book का नाम है Indian Economic Development. देखो अस्सी मार्क्स का एग्जाम होगा तो चालीस मार्क्स तो दे दिए Macroeconomics को और चालीस मार्क्स दे दिए Indian Economic Development को, तो ये हो गया हमारा अस्सी मार्क्स का एग्जाम। बचे हुए बीस मार्क्स की हमारी प्रोजेक्ट फाइल, तो हो गया आपका सौ मार्क्स। तो सबसे पहले हम लोग Macroeconomics की बात करते हैं। तो देखो Macroeconomics के अंदर हमारे पास में टोटल फाइव यूनिट्स हैं।
यूनिट वन है हमारी national income and related aggregates. इसके अंदर आ जाएंगे आपके शुरुआत वाले चैप्टर, नेशनल इनकम वाले चैप्टर्स। अगर आप लोग टी आर जैन बुक फॉलो करते हो तो बेटा उसके हिसाब से यहाँ पर है chapter number one two three four. Chapter number one two three four है हमारे नेशनल इनकम के, जिनका वेटेज है टेन मार्क्स। सेकेंड यूनिट है हमारी मनी एंड बैंकिंग। देखो मनी एंड बैंकिंग के अंदर सिर्फ हमारे पास में दो चैप्टर्स हैं। एक चैप्टर है चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम है money and second is chapter number six जिसका नाम है बैंकिंग। इन दोनों चैप्टर्स का मिला के वेटेज बनता है सिक्स मार्क्स का। देन थर्ड यूनिट है हमारी determination of income and employment. देखो determination of income and employment third unit के अंदर हमारे पास में टोटल थ्री चैप्टर्स हैं, चैप्टर सेवन, चैप्टर एट, चैप्टर नाइन, और इन अकेले तीन चैप्टर्स का वेटेज है ट्वेल्व मार्क्स। तो काफी इंपॉर्टेंट यूनिट है, ट्वेल्व मार्क्स का वेटेज हो गया। फोर्थ है हमारे पास में गवर्नमेंट बजट एंड इकोनॉमी। देखो government budget and the economy unit के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक चैप्टर हमारे पास में है, चैप्टर नंबर टेन जिसका नाम है गवर्नमेंट बजट। इसका अकेले का वेटेज है सिक्स मार्क्स। और लास्ट यूनिट है हमारी balance of payments. Balance of payments के अंदर हमारे पास में दो चैप्टर हैं। एक चैप्टर का नाम है खुद बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, एक चैप्टर है बैलेंस ऑफ पेमेंट और दूसरे चैप्टर का नाम है foreign exchange rate. Foreign exchange rate. इन दोनों चैप्टर्स का मिला के वेटेज बनता है सिक्स मार्क्स। तो फर्स्ट यूनिट नेशनल इनकम कितने मार्क्स की है? टेन मार्क्स की, चार चैप्टर हैं। Second unit money and banking दो चैप्टर्स है, वेटेज है six mark. Third unit determination of income and employment में तीन चैप्टर है, सेवन एट नाइन, वेटेज है twelve marks. Fourth unit government budget and the economy में सिर्फ एक ही चैप्टर है गवर्नमेंट बजट, जिसका वेटेज है अकेले सिक्स मार्क्स का। और last unit balance of payments के अंदर हमारे पास में दो चैप्टर्स है, balance of payment and foreign exchange rate, जिनका अकेले का वेटेज है सिक्स मार्क्स। तो ये फोर्टी मार्क्स की हो गई हमारे पास में हमारी Macroeconomics. अब चलते हैं बेटा हमारी सेकंड बुक पर। देखो सेकंड बुक का नाम है Indian Economic Development. यहां पर हमारे पास में थ्री यूनिट्स हैं। तो यूनिट सिक्स का नाम है development experience of India. India के डेवलपमेंट एक्सपीरियंस को हम लोग डिस्कस करेंगे नाइनटीन फोर्टी सेवन से नाइनटीन नाइंटी के बीच में। देन नाइनटीन नाइंटी वन में क्या इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए, क्या चेंजेस आए। तो बेटा ये हो गए आपके चैप्टर नंबर वन से लेके सिक्स तक के, जिनका वेटेज है अकेले ट्वेल्व मार्क्स का। देन नेक्स्ट हमारी यूनिट है current challenges facing Indian economy की इंडिया की इकोनॉमी को करंट में कौन से कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं। यहां पर आपके चैप्टर्स आ जाते हैं employment, rural development, sustainable development, जिनका अकेले का वेटेज है ट्वेंटी मार्क्स, तो इसे बहुत अच्छे से तैयार करना है। एंड लास्ट यूनिट है हमारी development experience of India. India के डेवलपमेंट एक्सपीरियंस को हम लोग डिस्कस करेंगे और कंपैरिजन करेंगे चाइना के साथ में और पाकिस्तान के साथ में, जो हमारे नेबर्स हैं। तो ये यूनिट हो गई हमारी एट मार्क्स की, तो ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी प्लस एट ये हो गई फोर्टी मार्क्स की हमारी Indian Economic Development. कुल मिला के एट्टी मार्क्स का आपका मार्च के अंदर एग्जाम होगा। ट्वेंटी मार्क्स की आपको क्या करनी है, एक फाइल बनानी है बहुत ही सुंदर सी, बहुत ही प्यारी सी, और एक्सटर्नल्स आके आपका वाइवा लेंगे। तो ये ट्वेंटी मार्क्स हो गए आपके फ्री के, ये बन गए हंड्रेड मार्क्स हमारे इकोनॉमिक्स के।
अब डिस्कस करते हैं कि भाई किस यूनिट के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग मैक्रो की बात करते हैं। तो मैक्रो के अंदर फर्स्ट यूनिट है national income and related aggregates, जिसके अंदर टॉपिक है व्हाट इज Macroeconomics. तो बेटा ये आपको मिलेगा टी आर जैन के अंदर चैप्टर नंबर 1। देन है basic concepts of Macroeconomics, जिसके अंदर आपको देखना है कंजम्पशन गुड्स क्या होते हैं, कैपिटल गुड्स क्या होते हैं, फाइनल गुड्स, इंटरमीडिएट गुड्स क्या है, stock flow, gross investment, depreciation, ये सारे concept, circular flow of income, two sector model. तो बेटा ये तो था आपका चैप्टर नंबर 1, यहां से लेके यहां तक का ये सब आ जाएगा आपका बेटा चैप्टर नंबर 2 के अंदर। देन बात करते हैं methods of calculation of national income, कि नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के तीन मेथड्स है, value added method, expenditure method, income method. ये है आपका चैप्टर नंबर 4 और ये पूरा aggregates related to national income, GNP क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, जीडीपी क्या होता है, जीडीपी एंड वेलफेयर, ये सब कुछ है आपका chapter number 3। Chapter number 3, chapter का नाम है national income and related aggregates. तो ये हो गई आपकी फर्स्ट यूनिट, जिसका वेटेज है हमारे पास में कितना, 10 मार्क्स का। देखते हैं हमारी सेकंड यूनिट। सेकंड यूनिट है बेटा मनी एंड बैंकिंग, जिसमें सिर्फ दो ही चैप्टर्स हैं, चैप्टर नंबर 5 एंड 6। तो फर्स्ट चैप्टर है मनी की, भाई मनी का मीनिंग क्या है, मनी के क्या फंक्शंस हैं, मनी की सप्लाई का आपको पूरा कॉन्सेप्ट लर्न करना है, currency held by the public, net demand deposits held by the commercial bank, कि मनी सप्लाई में क्या क्या आता है। तो ये हो गया आपका पूरा का पूरा चैप्टर नंबर 5। चैप्टर नंबर 6 के अंदर आप देखोगे कि कमर्शियल बैंक्स किस तरह से मनी क्रिएट करते हैं, सेंट्रल बैंक कौन सा बैंक है, इसके क्या क्या फंक्शंस है कि भाई ये बैंक ऑफ इशू है, गवर्नमेंट का बैंक है, बैंकर्स बैंक है, क्रेडिट कंट्रोल करता है, किस तरह से सेंट्रल बैंक कंट्री के अंदर मनी की सप्लाई को कंट्रोल करता है, उसके मेजर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये हो गया आपका चैप्टर नंबर 6 पूरा, चैप्टर नंबर 6। देन ये और बच्चा इसका वेटेज है हमारे पास में कितना, 6 मार्क्स का। देन है हमारी next unit determination of income and employment. इसके अंदर हमारे पास में टोटल 3 चैप्टर्स है, चैप्टर 7, चैप्टर 8, चैप्टर 9। चैप्टर 7 का नाम है aggregate demand and related concepts, aggregate demand and related concepts. Chapter number 8 का नाम है short run, short run equilibrium output. And chapter number 9 है हमारे पास में problems of deficient demand and excess demand, problems of deficient demand and excess demand. तो फर्स्ट है एग्रीगेट डिमांड और उसके components, propensity to consume, propensity to save. तो ये सब पूरा का पूरा ये जो दो लाइन्स है ये गई हमारी चैप्टर नंबर 7 के अंदर। Then short run equilibrium output क्या है, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, उसका मैकेनिज्म टेबल के थ्रू, ये गया चैप्टर नंबर 8 के अंदर। फिर है भाई फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, एक्सेस डिमांड और डेफिशिएंट डिमांड की प्रॉब्लम्स और उन्हें किस तरह से करेक्ट किया जाता है, ये पूरा गया हमारा चैप्टर नंबर 9 के अंदर। यूनिट 4 हमारे पास में है गवर्नमेंट बजट, जिसमें सिर्फ एक ही चैप्टर है कि गवर्नमेंट बजट क्या है, उसका मीनिंग, उसके ऑब्जेक्टिव्स, उसके कंपोनेंट्स। गवर्नमेंट की रिसिप्ट्स दो तरह की होती है, revenue receipts, capital receipts. Government के खर्चे भी दो तरह के होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर।
Surplus budget, balanced budget, deficit budget के बारे में हमें पूरा पूरा पढ़ना है। तो ये है हमारा एक चैप्टर, चैप्टर नंबर 10। और लास्ट यूनिट मैक्रो की है बेटा बैलेंस ऑफ पेमेंट, जिसमें हमें देखना है बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्या मीनिंग है, क्या कंपोनेंट्स हैं, surplus balance of payment, deficit balance of payment. तो ये हो गया आपका एक chapter BOP, balance of payment. Then है फॉरेन एक्सचेंज रेट, जिसके अंदर आपको फिक्स्ड और फ्लेक्सिबल रेट्स के बारे में पढ़ना है, मैनेज फ्लोटिंग के बारे में पढ़ना है, एक्सचेंज रेट को किस तरह से डिटरमाइन करते हैं फ्री मार्केट के अंदर, फ्लेक्सिबल और फिक्स्ड एक्सचेंज रेट दोनों के मेरिट्स क्या हैं, डीमेरिट्स क्या है, मैनेज्ड फ्लोटिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये पूरा एक चैप्टर हो गया आपके पास में फॉरेन एक्सचेंज रेट, ये पूरा चैप्टर हो गया। तो ये हो गया बेटा हमारा मैक्रो का सिलेबस। अब चलते हैं Indian Economic Development के अंदर। देखो मैक्रो के अंदर कुछ भी डिलीट नहीं है, मैक्रो के अंदर कुछ भी डिलीटेड नहीं है। चैप्टर्स के बीच के जो पॉइंट्स, जो टॉपिक्स डिलीट थे वो भी आपको पूरे पूरे पढ़ने हैं। तो मैक्रो के अंदर कुछ भी डिलीट नहीं है। राहत आपको Indian Economic Development में मिली है। तो Indian Economic Development में 6 यूनिट है हमारी, डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। तो बेटा ये सारे टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं और ये आ गए आपके टी आर जैन वी के ओरी के हिसाब से चैप्टर नंबर 1 से लेके 6 तक के सारे चैप्टर्स। यहाँ पर क्या क्या पढ़ना है बच्चे आपको? A brief introduction of the state of Indian economy on the eve of independence, कि इंडिपेंडेंस से पहले इंडिया की इकोनॉमी की क्या कंडीशन थी, Indian economic system and common goals of 5 year plans, यहाँ पर हम लोग 5 ईयर प्लान्स के बारे में पढ़ेंगे। Main features, problems and policies of agriculture की भाई एग्रीकल्चर सेक्टर के क्या क्या फीचर्स हैं, क्या वहां पर प्रॉब्लम्स है, क्या पॉलिसीज अपनाई ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर थोड़ा सा इंप्रूव हो सके। और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर IPR 1956, industrial policy resolution 1956, small scale industries का क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है कंट्री के डेवलपमेंट के अंदर, और फॉरेन ट्रेड। Then बात करते हैं यहाँ पर इकोनॉमिक रिफॉर्म सिंस 1991 कि 1991 में क्या चेंजेस आए। तो 1991 में नई पॉलिसीज आ गई थी, LPG policy, policy of liberalisation, privatisation and globalisation. और यहीं पर आपको पढ़ना है डीमोनेटाइजेशन और जीएसटी का पूरा पूरा कॉन्सेप्ट। तो ये हो गए आपके चैप्टर नंबर 1 टू 6 हमारी यूनिट 6 के अंदर। Then unit 7 के अंदर हमारे पास में टोटल 4 चैप्टर्स हैं। फर्स्ट चैप्टर है human capital formation, second chapter is rural development, third is employment and fourth chapter is sustainable economic development. देखो यहां पर आपको राहत मिली है, पहले यहां पर 2 चैप्टर्स और थे, एक तो चैप्टर था हमारे पास में पोवर्टी और दूसरा चैप्टर था इंफ्रास्ट्रक्चर। तो देखो ये सारे चैप्टर्स तो आपको पूरे पूरे ही पढ़ने हैं, बट सीबीएसई ने डायरेक्टली ये पूरे पूरे 2 चैप्टर्स डिलीट कर दिए। पोवर्टी चैप्टर अब आपको नहीं पढ़ना, इंफ्रास्ट्रक्चर चैप्टर अब आपको नहीं पढ़ना, ये दोनों चैप्टर्स आपके कोर्स से क्या हैं, डिलीटेड हैं। तो ये यहाँ पर डिलीशन है हमारे सिलेबस के अंदर। और लास्ट यूनिट है unit number 8, development experience of India. इसके अंदर आपको इंडिया के डेवलपमेंट एक्सपीरियंस को पढ़ना है, कंपेयर करना है इंडिया और पाकिस्तान को, इंडिया और चाइना को, इश्यूज डिस्कस करने हैं जैसे economic growth, population, sectoral development and other human development indicators. तो ये हो गया बेटा 80 मार्क्स का आपका थ्योरेटिकल एग्जाम। 20 मार्क्स के लिए आपका प्रोजेक्ट वर्क है जिसके लिए आपको एक फाइल बनानी है और ये फाइल के हिसाब से आपसे कुछ एक्सटर्नल्स वाइवा से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछेंगे। अब बात करते हैं बेटा कि हमारी क्या स्ट्रैटेजी रहने वाली है, हम लोग किस तरह से पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर मैं Macroeconomics की बात करूं तो बेटा मैक्रो का मैंने पूरा कोर्स अपलोड कर रखा है। मैक्रो की मैंने चैप्टर नंबर वन से लेके एंड तक के सारे चैप्टर्स अपलोडेड हैं। आप मैक्रो की प्लेलिस्ट में जाके देखो, वहां पर सारे चैप्टर्स आपको सीक्वेंस में मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि वो जितने भी वीडियोस हैं वो काफी डिटेल्ड वीडियोस हैं, उन वीडियोस के अंदर कुछ भी डिलीटेड नहीं है। हालांकि कोविड के चक्कर से बहुत सारी चीजें चैप्टर्स के बीच से बहुत सारे टॉपिक्स डिलीट हुए थे, बट मैंने वो वीडियोस कुछ इस अकॉर्डिंग बनाए थे कि आप लोग भी उन वीडियोस को यूज कर सको, हम लोग Session 2022-23 के लिए भी उन वीडियोस को फॉलो कर सके। तो आप टेंशन फ्री होके मैक्रो की प्लेलिस्ट को Session 2022-23 के लिए फॉलो कर सकते हो। काफी डिटेल्ड वीडियोस हैं, अगर एक भी वीडियो स्किप किए बिना पढ़ोगे तो I am giving you assurance कि मैक्रो पूरी वहीं से कंप्लीट हो जाएगी, कोई डाउट नहीं आएगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है, कोई डाउट होता है तो आप कभी भी मुझसे Instagram पे पूछ लो, कभी भी मुझसे comment section में पूछ लो। सेकंड बुक है हमारी Indian Economic Development. तो Indian Economic Development देखो मैंने अभी अभी स्टार्ट करी है, तो इसका मैंने सिर्फ चैप्टर नंबर वन कराया है, Indian economy on the eve of independence. एक दो दिन के अंदर इसका चैप्टर नंबर टू भी आने वाला है, तो हम लोग करेंगे हमारी चैप्टर नंबर टू से स्टार्टिंग और Indian Economic Development का कोर्स जल्दी से जल्दी कंप्लीट करेंगे। फिर कुछ नहीं है, Macroeconomics को रिवाइज करेंगे, Indian Economic Development को रिवाइज करेंगे। तो ये हो गई हमारी स्ट्रैटेजी। तो इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने हमारा सिलेबस देख लिया, दो चैप्टर्स हमारे डिलीटेड हैं, कौन कौन से, पॉवर्टी और इंफ्रास्ट्रक्चर। स्ट्रैटेजी हम लोगों ने डिस्कस कर ली कि मैक्रो बस आप शुरू कर दो, मैक्रो के वीडियोस लेटेस्ट वीडियोस हैं, मैं अश्योरेंस दे रही हूँ कि सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो मैक्रो की प्लेलिस्ट के अंदर जाओ, सीक्वेंस के अंदर सारे वीडियोस देखो, वहां से मैक्रो कंप्लीट कर लो। Indian Economic Development में एक दो दिन में स्टार्ट कराने वाली हूँ। तो इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो ताकि उन्हें पता चल सके कि सिलेबस के अंदर अब पिछली बार की तरह चीजें डिलीटेड नहीं है, हमें पूरा पूरा ही पढ़ना है और उन लोगों को भी सिलेबस का बेनिफिट मिल सके। सो वीडियोस को शेयर कर दो अच्छे से। See you in the next video, bye for now.